नमस्ते, मैं हूँ डॉक्टर rupali jain और Ayurveda for Everyone में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम जानेंगे कि अगर त्वचा में बहुत ज़्यादा ड्राइनेस है, खिंचाव सा महसूस होता है या फिर अर्ली एज में रिंकल्स आते हैं, दाग धब्बे हैं, हाइपर पिगमेंटेशन है या फिर त्वचा बहुत डल लगती है, तो इस केस में Naturally Glowing Skin के लिए आयुर्वेद आपकी किस तरह से मदद कर सकता है ताकि आपकी त्वचा अंदर से खिली खिली लगे। अब देखिए, जब भी हम कोई सिर्फ मॉइस्चराइज़र है या बॉडी लोशन है या सिर्फ कोई एक face pack है, इस तरह से हम अप्लाई करते हैं तो पूरा रिजल्ट नहीं मिल सकता। ये बहुत ही शॉर्ट टर्म रिजल्ट हमें इसके दिखाई देते हैं। तो एक प्रॉपर प्लान करना बहुत ज़रूरी है। फूड हैबिट्स में क्या चेंज करने हैं या फिर लाइफस्टाइल में क्या चेंज करना है, लोकल एप्लीकेशन में आप क्या यूज़ कर सकते हैं, यानी नेचुरल मॉइस्चराइज़र के लिए आप क्या यूज़ करते हैं या फिर साबुन की जगह पे आपने क्या यूज़ करना है, face pack के लिए आप कौन सी चीज़ें या कौन से आयुर्वेदिक हर्ब्स आप यूज़ कर सकते हैं, तो इसकी पूरी जानकारी हम इस वीडियो में लेंगे। पूरी जानकारी के लिए हमारे साथ बने रहिए और अगर आप चैनल पर नए हैं, आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आयुर्वेद की सही जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए। आयुर्वेद में किसी भी बीमारी या किसी भी तकलीफ के लिए जो सबसे पहली चिकित्सा बताई जाती है वो है निदान परिवर्जन, यानी जो भी पॉजिटिव फैक्टर्स है उनको सबसे पहले दूर करना है। तो स्किन ड्राई होने के लिए या फिर डैमेज होने के लिए क्या पॉजिटिव फैक्टर्स हो सकते हैं, तो सबसे पहला है जो भी आजकल ब्यूटी ट्रीटमेंट्स है या कॉस्मेटिक्स का यूज़ है या मॉइस्चराइज़र, बॉडी लोशंस, इनको बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में यूज़ किया जाता है। अब देखिए, जो हमारी स्किन है ये बॉडी का लार्जेस्ट ऑर्गन है। जो भी आप स्किन पर, त्वचा पे लगाते हैं वो अंदर एब्सॉर्ब हो जाता है। तो रूल सिर्फ इतना है, जो भी चीज़ें आप मुंह से खा सकते हैं वही हमने त्वचा पे लगानी है। तो नेचुरल मॉइस्चराइज़र के लिए या फिर सोप के जगह पे आप कौन सी चीज़ें यूज़ कर सकते हैं वो भी हम वीडियो में आगे देखेंगे। अगर आपका बाइक पे बहुत ज़्यादा घूमना है, ठंडी हवा में घूमना है, तो इसके कारण भी शरीर में वात दोष बढ़ता है, स्किन में रूखापन आता है और स्किन डैमेज होती है। इसके साथ ही फूड में भी अगर बहुत ज़्यादा रूखी सूखी सी चीज़ें हैं जिसमें बिल्कुल, बिल्कुल भी ऑयल या घी नहीं है, बहुत ड्राई नेचर की चीज़ें हैं, या फिर अगर आप बहुत ज़्यादा फास्टिंग करते हैं या आपकी जिम एक्सरसाइज वगैरह बहुत ज़्यादा है, तो ये सभी शरीर में वात को बढ़ाती है। इसके साथ ही जो लोग रात को लेट सोते हैं, तो आयुर्वेद में बताया हुआ है रात्रौ जागरणम रुक्षम, यानी रात को जब आप, अ, लेट सोते हैं तो आपके शरीर में रूखापन बढ़ता है, वात दोष बढ़ता है, तो वो रूखापन स्किन में भी ज़रूर दिखाई देगा। तो इस तरह से काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो स्किन को डैमेज कर सकती है। जिन लोगों की नाइट शिफ्ट है या जिनके लिए रात को जागना उनकी मजबूरी है, तो वो लोग दिन में हल्का नाश्ता करके या हल्का खाना करके जितना, अ, उनका रात में नींद कम हुई है उससे आधा समय वो दिन में सो सकते हैं।
अगर आपको स्ट्रेस है, एंग्जाइटी है, किसी चीज़ की फियर है, तो इनसे भी स्किन का जो ग्लो है वो कम होता है। तो इसके लिए प्राणायाम, योगा, मेडिटेशन, ध्यान इनको ज़रूर करें। यहाँ तक कि अगर किसी को एडिक्शंस है तो वो भी उन्होंने ज़रूर अवॉइड करना चाहिए, तो क्योंकि ये सारी चीज़ें स्किन में रिफ्लेक्ट होती है। अब हम पांच आयुर्वेदिक टिप्स देखेंगे जो आपको नेचुरल ग्लोइंग स्किन के लिए मदद करेंगी। अब इसमें सबसे पहला है वो है अभ्यंग यानी ऑयल मसाज। अब देखिए आयुर्वेद में दिनचर्या में ये अभ्यंग बताया हुआ है और ख़ास करके जो विंटर सीज़न है इसमें तो ये ज़रूर करना चाहिए। इसीलिए इंडियन ट्रेडिशन में दिवाली के समय अभ्यंग स्नान किया जाता है। वाग्भट ऋषि कहते हैं अभ्यंगम आचरेत नित्यम स जराश्रम वातः। जरा यानी ये बुढ़ापा, अगर आप ये ऑयल मसाज करते हैं तो बुढ़ापा देर से आता है। आपको युवा रहने के लिए ये मदद करता है। श्रम यानी किसी को अगर थकान है तो उस थकान को भी ये कम करता है। और वातः यहाँ पे उन्होंने ये शब्द यूज़ किया है यानी ये वात को कम करता है। तो वात के कारण जो शरीर में स्किन में ड्राइनेस उत्पन्न होती है तो उसको भी ये अभ्यंग कम करता है। अब इस ऑयल मसाज के लिए सबसे अच्छा तेल कौन सा है तो तिल का तेल, क्योंकि तिल के तेल में स्निग्धता है और ये हल्का सा गर्म है तो वात का जो ठंडापन है या रूखापन है इनके अपोजिट ये क्वालिटीज़ है, तो इसलिए ये वात को कम करता है। इसके साथ ही कुछ आयुर्वेदिक जो ऑयल्स है जैसे कि नारायण तेल, महानारायण तेल, बला अश्वगंधादि तेल या क्षीर बला तेल, चंदन बला लाक्षादि तेल, तो ये भी आप तिल के साथ मिला के उससे भी ये ऑयल मसाज कर सकते हैं। अभ्यंग की प्रॉपर आयुर्वेदिक मेथड क्या है इसके बारे में हमने ऑलरेडी डिटेल वीडियो बनाया हुआ है, तो वो वीडियो भी आप देख सकते हैं। अब देखते हैं कि नेचुरल मॉइस्चराइज़र के रूप में आप कौन-कौन सी चीज़ों को यूज़ कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपके घर में ही बहुत ही इजीली अवेलेबल है। इसमें सबसे पहला है दूध। गाय का दूध या भैंस का दूध, आप दोनों कोई यानी कोई भी दूध आप यूज़ कर सकते हैं। दूध में आप थोड़ा सा नींबू का रस भी ऐड कर सकते हैं ताकि आपको मॉइस्चराइज भी ये करेगा और साथ ही में क्लिनजिंग भी करेगा। दूसरा है दूध की मलाई। तो दूध की मलाई में भी बहुत अच्छे से स्निग्धता है, तो ड्राइनेस को कम करके स्किन को नरिश करने के लिए ये मलाई भी हेल्प करती है। तीसरा है आप दही यूज़ कर सकते हैं, दही में भी ये स्निग्धता है। इसके अलावा अगर आप घर में मक्खन बनाते हैं यानी जो सफ़ेद मक्खन है वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ तक कि जो गाय का घी या फिर भैंस का घी है वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो इतने सिंपल ऑप्शन है जो इस स्किन का जो ड्राइनेस है उसको कम करने के लिए हमें बहुत ही अच्छे से मदद करते हैं। साथ ही में जो कोकम बटर है वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ तक कि जो आप नहाने के बाद अगर आपको कोई मॉइस्चराइज़र चाहिए तो आप घर पे बना हुआ जो एलोवेरा ऑयल है वो यूज़ कर सकते हैं। अब देखिए जो एलोवेरा का पल्प है उसको हम प्रैक्टिकली हर बार यूज़ नहीं कर सकते या फिर उसको बहुत ज़्यादा देर तक रख भी नहीं सकते। तो घर पे ये ऑयल आप बहुत इजीली बना सकते हैं। इससे आपको बहुत ज़्यादा चिपचिपा भी नहीं लगेगा। आप तिल के तेल के जगह पे नारियल के तेल में भी ये ऑयल बना सकते हैं। तो इसको जब आप त्वचा पे लगाते हैं तो त्वचा को नरिश होने के लिए और साथ साथ अगर हाइपर पिगमेंटेशन है, दाग धब्बे है, त्वचा में इचिंग होती है तो उनको कम करने के लिए भी ये एलोवेरा ऑयल आपको मदद करता है। इसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो आप वो वीडियो भी देख सकते हैं। अब देखते हैं कि साबुन की जगह पे आप क्या यूज़ कर सकते हैं। तो इसके लिए जो मसूर की दाल का आटा है या फिर चने की दाल का आटा यानी जो बेसन है वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। इसमें थोड़ा सा हल्दी का पाउडर आपने मिलाना है और साथ ही में दूध की जो मलाई या फिर दूध आप इसको मिला के अच्छे से इसको मिक्स करके पेस्ट आपने बनानी है। अभ्यंग के बाद यानी ऑयल मसाज के बाद आपने ये पूरे शरीर पर इसको लगाना है। एक स्क्रब की तरह भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। जब आप साबुन लगाते हैं तो साबुन से ये जो आपने ऑयल मसाज की है तो उससे आने वाली जो स्निग्धता है तो वो भी कम हो जाती है, स्किन बहुत ही ड्राई हो जाती है। तो साबुन के जगह आप इस तरह से ये ubtan करते हैं तो उल्टा स्किन का कॉम्प्लेक्शन इम्प्रूव होने के लिए, डेड स्किन जो है वो रिमूव होने के लिए, एक नेचुरल ग्लो के लिए ये जो घर पे बनाया हुआ और इतना इजीली अवेलेबल जो ubtan है वो हमें मदद करता है। अगर आपको फेस पर लगाने के लिए अलग पैक चाहिए तो आयुर्वेद में जो वर्ण औषधियाँ है यानी जो स्किन के कॉम्प्लेक्शन को इम्प्रूव करती है, साथ ही में दाग धब्बे है, पिगमेंटेशन है, उनको कम करती है, तो इस तरह की औषधियों का इस्तेमाल भी आप face pack के लिए कर सकते हैं। इसके लिए आपने बेसन एक चम्मच लेना है, उसमें जो आंवले का चूर्ण यानी जो आमल की चूर्ण है वो पाव चम्मच मिलाना है, साथ ही में मुलेठी का चूर्ण जिसे आयुर्वेद में यष्टि मधु कहा जाता है, तो ये मुलेठी का चूर्ण भी पाव चम्मच मिलाना है। संतरे की छाल को सुखा के उसका जो पाउडर होता है वो भी पाव चम्मच लेना है। गुलाब की पंखुड़िया यानी जो गुलाब पुष्प है उसका भी पाउडर हमने पाव चम्मच इसमें मिलाना है। साथ ही में इसमें थोड़ी सी जो अम्बा हल्दी है वो मिक्स करनी है। अगर आपके पास अम्बा हल्दी नहीं है तो सादी वाली जो हल्दी है वो भी आप इसमें मिक्स कर सकते हैं। इन सभी चीज़ों को अच्छे से छान के लेना है। अब देखिए हमने पहले जो स्क्रब यूज़ किया था वो थोड़ा सा दरदरा चाहिए, लेकिन जब आप face pack लगाते हैं तो face pack की जो कंसिस्टेंसी है वो बहुत ही स्मूथ चाहिए, तो इसलिए इसको अच्छी तरह से छान के लेना है। और फिर इसमें आपने दूध या फिर दूध की मलाई मिक्स करके अच्छे से इसकी पेस्ट बनानी है। दूध के जगह पे आप दही का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो फलों का रस है या फिर फलों का जो पल्प है या फिर गुलाब जल है, तो जो भी आपको पसंद है वो आप इसको पेस्ट बनाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। होममेड फेशियल के लिए हमने एक ऑलरेडी डिटेल वीडियो बनाया हुआ है, तो वो वीडियो भी आप देख सकते हैं। face pack लगाते समय आपने नीचे से ऊपर की तरफ लगाना है, इसको 15 से 20 मिनट आपने वहाँ पे रखना है और फिर जब ये सूख जाए तो इसको गीले कपड़े से या अच्छी तरह से धो के आप इसको निकाल सकते हैं।
जैसे ऑयल मसाज से स्किन एक्सटर्नली लुब्रिकेट होती है, वैसे ही इंटरनल लुब्रिकेशन जिसे आयुर्वेद में अभ्यंतर स्नेहपान बताया हुआ है, ये भी बहुत ज़रूरी है। इसलिए खाने में तेल और घी का इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए। साथ ही में जो दूध है या फिर आप खीर ले सकते हैं। यहाँ तक कि ड्राई फ्रूट्स का सेवन इस समय पे बहुत अच्छा है। जो भी ड्राई फ्रूट्स है इसमें भी ऑयल कंटेंट रहता है, उसमें भी स्निग्धता है, तो वो भी स्किन का जो ड्राइनेस है उसको कम करने के लिए मदद करती है। यहाँ तक कि जो मूंगफली के लड्डू या तिल के लड्डू, तिल की बनी हुई चिक्की है, नारियल के लड्डू है, तो इन सभी में ये ऑयल कंटेंट है, सभी में स्निग्धता है, तो इनका सेवन आप विंटर में स्पेशली आपके खाने में ज़रूर रखें। अगर आपके शरीर में वात दोष बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है, स्किन में बहुत ही ज़्यादा ड्राइनेस है या बालों में ड्राइनेस है, आपको बहुत ज़्यादा जॉइंट पेन होता है, तो आयुर्वेद में जो panchakarma चिकित्सा में बस्ती चिकित्सा बताई हुई है वो आप कर सकते हैं। बस्ती वात को कम करने के लिए सबसे अच्छी चिकित्सा है। इसमें काढ़े और तेल की बस्ती दी जाती है। यहाँ तक कि जो क्षीर बस्ती है या फिर मात्रा बस्ती है, तो इस तरह की बस्ती भी आप ले सकते हैं। इसके लिए आप आपके नज़दीकी आयुर्वेद चिकित्सक की सलाह ले सकते हैं, क्योंकि ये जो बस्ती चिकित्सा है वो आप घर पे नहीं कर सकते। इस तरह से आज के वीडियो में हमने नेचुरल ग्लोइंग स्किन के लिए जो भी सिंपलेस्ट, सेफ और बहुत ही इजी ऑप्शन है, इजी आयुर्वेदिक टिप्स है वो देखी। उम्मीद है ये वीडियो आपकी मदद ज़रूर करेगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। आयुर्वेद को अपनाइए, स्वस्थ रहिए। नमस्कार।